Welcome you all in RSV, latest info YouTube channel Friends, आज किस वीडियो में हम discuss करने वाले हैं हिमाचर परदेश के TGT Arts का 2012 का GK section में पूछेगे important questions और Friends, ये questions हिमाचर के all TGT Arts commissions and all examinations के लिए important रहेंगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और सेर करना मत भूलिएगा यदि आपको वीडियो थोड़ा सा भी आच्छा लगे चलिए बात करते हैं सबसे पहले questions की जो की TGT Arts 2012 के TET examination में पूछा गया था लाल बहादूर सास्त्री राष्ट्री और प्रसास्त्री अकादमी कहां पर सीत है very important questions है और काफी competitive exam में से कूछा जाता है तो Friends, इसका right answer रहेगा D. मसूरी तेल और प्रकृतिक गैस commission कहां सीत है very important questions तो इसका answers रहेगा B. option देहरादून इस दा right answers ठीके Friends, next question है असाम की परसीद अभ्यारन कांजी रंगा किस के लिए परसीद है very important questions है और maximum examinations में को पूछा जाता है तो इसका right answers रहेगा A. option राइनो इस दा right answers ठीके Friends, चलते हैं next questions की तरफ रेगिस्तान जंगलों के पौधों की पतियां होती है तो Friends, इसका right answers रहेगा B. option छोटा अकार और कांटेदार इस दा right answers ठीके Friends, next questions है भारत में पूर्सों की अपेकसास त्रियां अधिक दिखाने वाला एक मातर राज्य कौन है very important questions है तो Friends, A. is the right answer के रल भारत में रूई मिलों की सबसे अधीक संख्या कहां पर सीट है तो Friends, right answers रहेगा A. option एहमदावाद में एहमदावाद यानि की गुजरात के अंदर next question है शूर्य गरहन होता है जब तो Friends, answer रहेगा इसका C. option चंदर्मा, पित्वी और सूर्य के बीच जब आता है तो Friends, इसका right answer C. options रहेगा और Friends, आगे बढ़ने से कहले मैं यह बताना चाहूंगा कि प्लीज वीडियो को like, share और comment करना मत भूलिएगा क्योंकि आज चे हम जो है एक session त्यार कर रहे हैं जहांपे हम maximum previous competitive exam में जो भी जितने भी टैट में questions पूचे गए थे 10 से 12 सालों में पहले हम TGT Arts का cover करेंगे फिछ धीरे धीरे बाकी LT and JBT and whatever जो भी सारे courses S.P.T. में हैं तो उनका सारे previous exam के questions पेपर हम cover करने वाले हैं जो कि आपके आने वाले competitive exam point of view से बहुत ही ज़्यादा important होने वाले हैं और साथ में आप भी suggest करिएगा कि हम अपनी वीडियो में किस तरह से improvement करें ताकि आप हम आने वाली वीडियो में वो चीज़ हम implement करते रहें चलिए ज़्यादा बाते ना करते हुए next questions की चलते हैं कथा बनाने के लिए कौन से पौधे का उपयोग किया जाता है कथा बनाने के लिए कौन से पौधे का उपयोग किया जाता है तो इसका right answers रहेगा friends B option Acacia Catecho is the right answers next question है वीश्व में सबसे बड़ा रेगिस्तान कहां पर है वीश्व में सबसे बड़ा जो रेगिस्तान है वो कहां पर है तो right answers रहेगा इसका C options Hara is the right answers next question है हम समानेता स्मूदर की गराई मापते है तो इसका right answers रहेगा B option Fathom में ठीक है friends काफी बार एक्जाम में इस questions को पूछ लिया जाता है तो आप इसे याद रखिएगा किसके कारण से जो है वो धालू गाटिया बनती है तो इसका right answers रहेगा B option glacier is the right answers ठीक है friends next question है चंदर्मा की कलाएं बनने का कारण है तो इसका right answers रहेगा B option चंदर्मा का परिभ्रहन is the right answers चलिए next questions की तरफ जाते है और friends हम mostly हर वीडियो में जो है कुछिस करेंगी हम चोटी चोटी वीडियो बनाएं ताकि आप उन वीडियो को पूरा देखें और friends वीडियो थोड़ा से भी अच्छा लगे तो प्ली से लाइक से और कमेंट करना मत भूलिएगा और इदिया भी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसका राइट अंसर रहेगा बी अप्शन मिश्यर अर्थ विवस्ता इस दा राइट अंसर नेक्स कोशी ने बहुत से राज्यों में बैट कब लागु किया गया था तो राइट अंसर रहेगा इसका फर्स्ट अप्रैयल लागु किया गया था इंडिया के अंदर ठीक है फ्रेंस the next question है कौन से बजार में एक पेड़ी किमत निधारित नहीं कर सकती है तो friends इसका राइट अंसर्स रहेगा A option पुन पतिशवर्धा इसदा राइट अंसर्स Next question है पुन पतिशवर्धा के अंतरगत एक पेड़ी का मांग चक्कर होता है तो इसका राइट अंसर्स रहेगा बी option पूरंता लोचनिय इस दा राइट अंसर नेक्स कोशिन है प्रतेक उत्पादन करने वाली पेड़ी का उदेश्य है लाब अधिक्तम करना इस दा राइट अंसर यानि कि इसका जो है वो पूरंता प्रत्यस्थ इस दा राइट अंसर माफी चाहूंगा थोड़ा कम प्रनांशेशन के लिए थोड़ी हिंदी में थोड़ा दिक्कत है अगर थोड़ा गलत हो गया होगा तो माफी चाहूंगा इस चीज के लिए 1991 के बाद सार्वजिनिक सेत्र का निजी करन बैश्व करन और उदारी करन के लिए क्या कारण थे तो फ्रेंस मैक्सिमम जो है उस टेंग भरस्तचार भी काफी था कारय में कुशलता की कमी थी क्योंकि लोगों को इतना ट्रेनिक्स नहीं होता है उस टेंग प्रभावीन प्र नेक्स कोशिन है भारत में राष्ट्रे आय का सबसे बड़ा स्तरोत क्या है भारत में राष्ट्रे आय का सबसे बड़ा स्तरोत जो है वो क्या है तो राइट अंसर रहेगा सी ऑप्शन सेवा कर इस दा राइट अंसर नेक्स कोशिन है फ्रेंस भारत में माल की किम्तों में प राइट अंसर रहेगा थोक मुल्य एंड उपभोगता मुल्य इस दा राइट अंसर नेक्स कोशिन है गरहाक सुरुक्षा कानून कब बनाये गया वेरी इंपोर्टेंट कोशिन है फ्रेंज और इस कोशिन को आप जुरूर टलीजिएगा तो 1986 में जो है वो गरहाक सुरुक्ष जो है वो निर्मित किये गये थे नेक्स कोशिन है राज्यस्थान में सिंदु घाटी सबेता के अबसेस पाए गये थे तो इसका राइट अंसर रहेगा बी ऑप्शन काली बंगा सेस जो है वो सिंदु घाटी के सबेता के अबसेस जो है वो पाए गये थे नेक्स कोशिन है भारत में सर प्रत्रम समाचार पत्तर प्रकासित हुआ था बंगाल गजट के अंदर भारत में सर प्रत्रम समाचार पत्तर प्रकासित हुआ था और काफी का बार इस को पूछा गया था चाहे आप आटो एक्शेस की बात करें या चोड़े एक्जम की बात करें, इस question को बहुत बार पूशा जाता है, तो इसको भी आप याद रखियेगा. फ्रेंस next question की तरफ चलते हैं तो next question कुछ इस प्रकार से है किस गुप्त कालिन साहित्य बेक्ति को जो है वो sex peer के साथ तुल्ल की जाती है very important questions है और कालिदास इस दा right answer सी option इसका सही रहेगा next question है गांदी जी द्वारा करो या मरो के नारा जो है हें सांग ने किस किस आसन काल में भारत की यात्रा की थी तो friends right answers रहेगा हर्सवर्दन इस दा right answers next question है friends last question है इस वीडियो का मन सबदारी परनाली की आरम की गई थी तो friends किस काल में जो है वो आरम की गई थी तो इसका right answer रहेगा अब अकवर्द के द्वारा जो है वो इस परनाली को शुरुआत की गई थी तो friends इस तरीके से हमने आज की इस वीडियो में important 30 questions जो है वो discuss किये हैं मैं आसा करता हूँ कि आपको इस questions अच्छे लगे होंगे और आने वाली वीडियो में भी हम mostly जो है इसी तरीके से tough और mixed questions जो है वो आपके साथ share करेंगे और friends इन questions को आप एक बार जरूर देखिएगा वीडियो को अगर आपको दुवारा समझ ना है तो बार बार देखिएगा और हिमांचा प्रदेश में आप चाहे किसी भी टैट या कैसी भी कमिशन या किसी भी एक्जाम की त्यारी क्यों ना कर रहे हो हमारा आप से promise है कि हम क्वारा अप दूप में और दूप तक एंडिया लेवल इंटरनेशनल लेवल का जीके जो है वह आप तक जो है वह आपके टैट आविशन के पर पेले पूरा कवर करेंगे और अप्गो को थिसी तश्य तरीके से पहुत रहेंगे वह आप से छोटी से जारी से कि प्लीज जैनत में बढ वक्तव् trademark चोंगरों दकि संतर आपो सब्सक्राइब ृम करें भिए देर्लिः कसे और मltवाई फैरिखल टीकिन्ल भाड़ाद स्ऴी्टों सब्सक्राइब to be गडए जिए81–3 बढ गगए जया जया वारत